नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ram fajge और आपका स्वागत है अपने चैनल पे। तो आज हम लोग देखने वाले finger bag, उसका एमओसी, जो जो भी हम लोग granulation में finger bag मंगवा रहे हैं तो वो finger bag का एमओसी सर्टिफिकेट आता है। तो वो सर्टिफिकेट में क्या-क्या description होना चाहिए, finger bag का description क्या-क्या होता है, इस वीडियो में मैंने कवर किया है। तो दोस्तों आपको रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आपको अगली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। तो दोस्तों finger bag, तो ये finger bag हम लोग जो granulation में FBD या FBP या FBE होता है उसमें finger bag यूज़ क्यों करते हैं? तो finger bag यूज़ करने का एक तो रीज़न ये है कि आपका जो भी ड्राइंग है या अगर फ्लूडाइजेशन है या स्प्रेइंग है तो उसका सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए फिंगर ही होती है। तो फिंगर का शेप आपको यहाँ मैं करके दिखा रहा हूँ। तो ये फिंगर है, तो ये अगर आप समझ लो ऐसी फिंगर होती या ये डोम शेप में होती तो ये सरफेस एरिया उतना ज़्यादा नहीं होता, मगर इस टाइप में फिंगर देने से आपका सरफेस एरिया बढ़ता है। और दूसरा ये रीज़न है कि finger bag आपके ड्यूरिंग ऑपरेशन में, ठीक है, ड्यूरिंग ऑपरेशन में पाउडर एस्केप ना हो, जो आपका इनलेट सॉरी आउटलेट डक्ट जो है, अगर आपका पाउडर बाहर फ्लोर पे अगर या इन्वायरमेंट में चला जाता है तो आपका पाउडर लॉस आएगा, तो उसको अवॉइड करने के लिए finger bag यूज़ की जाती है। तो finger bag का एमओसी मतलब कि मटेरियल ऑफ कंस्ट्रक्शन होता है, पीसी सैटिन, पीसी यानी कि पॉलिस्टर सैटिन का होता है, ठीक है। उसका थ्रेडिंग है पॉलिस्टर का, फिर है श्रेडिंग आती है total fibre free. Total fibre free यानी कि जो लिंट होता है, लिंट फ्री डस्टर, उसी टाइप में फाइबर, इसके थ्रेडिंग या कुछ भी नहीं होना चाहिए, तो टोटल फाइबर फ्री होता है। वार्प स्ट्रेंथ है 145 टू 185 केजी, वेफ्ट स्ट्रेंथ है उसकी 90 केजी टू 130 केजी, एयर परमिएबिलिटी, ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो भी finger bag होती है उसकी एयर परमिएबिलिटी आपको इंटरव्यू में पूछा जाएगा। तो उस finger bag की एयर परमिएबिलिटी होती है 0.3 से 0.5 feet slash square feet slash second at the rate 1.22 inch of water gauge. तो ये आपको परमिएबिलिटी बहुत इंटरव्यू में पूछा जाती है, तो ये आपको आनी चाहिए। नेक्स्ट है नंबर ऑफ फिंगर। तो ये नंबर ऑफ फिंगर आपके F B P, F B D, F B E इसके कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड होता है। तो ये नंबर ऑफ फिंगर यहाँ 12 है। सरफेस एरिया, जो finger bag है उसका सरफेस एरिया होता है 3.1 स्क्वायर मीटर। फिंगर डायामीटर होता है 140 M M. Maximum length of finger, जो ये मैंने यहाँ फिंगर दिखाई है तो ये फिंगर इसकी लेंथ होती है 500 एम एम मिलीमीटर में, ठीक है। मैक्सिमम Temperature, जो finger bag है उसका रेजिस्टेंस Temperature का जो होता है उसका मैक्सिमम Temperature रेजिस्टेंस है 150 डिग्री सेल्सियस। जो फिंगर है उसकी थिकनेस 0.4 टू 0.5 एम एम है। और दोस्तों आ, बाकी के वीडियो की लिंक भी आपको यहाँ आई बटन में मिल जाएगी, तो आ, आप ऊपर ये आई बटन रेफर करके बाकी के वीडियो की लिंक जो है वहाँ क्लिक करके आप दूसरे वीडियो भी देख सकते हो। Retention finger bag का होना चाहिए 5 माइक्रोन का, ठीक है, रिटेंशन। फिर ग्रामेज आता है 260 से लेकर 280 ग्राम पर स्क्वायर मीटर, ठीक है। बस्टिंग स्ट्रेंथ, बस्टिंग मतलब अगर कोई स्पोर्ट होता है या finger bag आपकी फट जाती है तो उसकी बस्टिंग स्ट्रेंथ होती है 42 केजी पर सीएम स्क्वायर, स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है, 42 KG पर स्क्वायर सेंटीमीटर। सरफेस एरिया जो finger bag का है वो होना चाहिए 3.75 स्क्वायर मीटर। तो ये था पूरा finger bag, finger bag का एमओसी जो सर्टिफिकेट हम लोग मंगवाते हैं उसके ऊपर ये सभी सारा ये पूरा description दिया रहता है। तो वो description as per MOC के हिसाब से मैंने इसमें कवर किया है। तो आपको अगर इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे डेफिनेटली आपके डाउट्स मुझे यहाँ कमेंट्स करके पूछ सकते हो। मैं आपके डाउट्स के कोशिश करूँगा कि आपको आंसर दे दूँ। ठीक है, thanks for watching दोस्तों, और ऐसे ही अच्छी जानकारी आपके इंटरव्यू का प्रिपरेशन इसके लिए करते रहिए। हैश interviewkitaiyari। चेक आई बटन, जो मेरा आई बटन है और जो वीडियो का description है वो चेक करिए ताकि आपको अगले वीडियो की लिंक मिलती रहे और दूसरे वीडियो भी आप देख सको। टेक केयर, अपने माँ बाप का ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।